नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम ऐसी पांच चीज़ों के बारे में बात करेंगे जो मधुमेह यानी diabetes के patient को बिल्कुल भी नहीं खानी चाहिए ताकि वो स्वस्थ रह सके। तो दोस्तों, शुरू से लेकर अंत तक वीडियो को जरूर देखें। दुनिया भर में मधुमेह को बहुत खतरनाक रोग माना गया है। आधुनिक जीवन शैली और सुख सुविधाओं ने जहां मनुष्य के जीवन को आसान किया है, वहीं उसे मधुमेह जैसी बीमारी भी भेंट में दी है। यह बीमारी एक बार लग जाए तो ठीक होने का नाम नहीं लेती, क्योंकि इसे काबू में तो रखा जा सकता है पर पूरी तरह ठीक नहीं किया जा सकता, क्योंकि इस रोग में रक्त में ग्लूकोज की मात्रा सामान्य से ज़्यादा हो जाती है। तो आइए जानते हैं वह कौन सी चीज़ें हैं जिनसे आपने दूर रहना है। वैसे तो ऐसे बहुत से लोग हैं, बड़ी संख्या में हैं, जो मीठा खाना पसंद नहीं करते, लेकिन इसके बावजूद वे मधुमेह के शिकार हैं। मधुमेह मीठा खाने के कारण नहीं होता, लेकिन एक बार यह हो जाए तो मरीज को मीठे से दूर रहना पड़ता है, इसलिए कोशिश करें कि मिठाई ना खाएं। शकरकंदी, अरबी और आलू, ये ऐसी कई चीज़ें हैं ज़मीन के अंदर उगती हैं, यानी ज़मीन के नीचे उगती हैं। उनको ना खाएं या कोशिश करें कम से कम मात्रा में इसका सेवन करें। जंक फूड बिल्कुल ना खाएं, इससे मधुमेह का खतरा और बढ़ जाता है और साथ ही तली हुई चीज़ें भी ना खाएं, यह आपकी बीमारी को और बढ़ा देगा। अंकुरित अन्न को उबालकर या भूनकर खाएं, पर तलकर ना खाएं। अगर आपको मधुमेह है तो आप सूखा मेवा कभी ना खाएं, और अगर खाना भी चाहते हैं तो वे पानी में भिगो कर रख दें और सुबह इसे खाएं। मधुमेह से बचना है तो वसायुक्त भोजन कम लें। वसा या कार्बोहाइड्रेट वाला भोजन करने से मधुमेह बढ़ता है, इसलिए वसा या कार्बोहाइड्रेट की कम मात्रा वाला भोजन लेने से मधुमेह से बचाव हो सकता है। अगर आप रोज़ एक बड़ा बाउल सफ़ेद चावल खाते हैं तो आपको टाइप टू मधुमेह होने का खतरा सामान्य से 11 प्रतिशत ज़्यादा होता है। चावल के पकाने की विधि पर उसके खाने से होने वाले फ़ायदे या नुकसान निर्भर करता है। अगर चावल की बिरयानी बनाई जाए या चावल को मांस या सोयाबीन के साथ खाया जाए तो diabetes का खतरा ज़्यादा बढ़ जाता है, होने का चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं, क्योंकि इससे शरीर में रक्त की शर्करा की मात्रा पर असर पड़ता है। केला, आम, लीची इन जैसे फलों को ना खाएं या कम मात्रा में खाएं, क्योंकि इससे मधुमेह का खतरा बढ़ जाता है। अगर आप मधुमेह से पीड़ित हैं तो आप आइसक्रीम, केक, पेस्ट्री इनसे भी परहेज रखें, ये आपके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। तो दोस्तों, ये थी वो चीज़ें जो आपने मधुमेह में पीड़ित होने पर नहीं खानी है, इनसे परहेज करना है ताकि आप स्वस्थ रह सकें। उम्मीद है आपको दोस्तों ये जानकारी अच्छी लगी होगी, तो अपने दोस्तों मित्रों के साथ इसको शेयर जरूर करें ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। आगे भी हम आपके लिए ऐसी स्वास्थ्यवर्धक जानकारियाँ लेकर आते रहेंगे, तो जुड़े रहे remedy updates के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।